केवल एक प्रस्म का जवाब हो वैसी साहब दे दें कि बावर को वो आकरमनकारी मानते हैं या नहीं मानते हैं पुश्वमित्रा संगा को आप क्या मानते हैं बताओ पुश्वमित्रा संगा को आप क्या मानते हैं जम्मू के वो कश्मीर के वो राजा को क्या मानते हैं जिसके पास एक फौश थी मंदिरों पो तोड़ने के लिए आप क्या मानते हैं यही तो मैं कह रहा हूँ कि निशिकान दूबे तुम गांदी की बात पूशते तुम बोस की बात पूशते तुम काला पानी में जो मुसल्मान शहीद होके उनकी बात पूशते मगर बाबर की बात पूशी जाती है श्री असदुद्दीन ओवेसी जी मौतरम चेर्मन साथ आपका बहुत शुक्रिया मैं इस मोशन की मुखालिफत में खड़ा हुआ हूँ सर मैं शुरुआत में हबीब जलिब का एक शेर पढ़ना चाहता हूँ आप अर्दू जानते हैं और लॉव मिनिस्टर भी अर्दू जानते हैं हबीब जलिब ने कहा था कि हुकुमरान हो गए कमीने लोग खाक में मिल गए नगीने लोग हर मुहिब वतन जलील हुआ रात का फासला तवील हुआ आमेरों के गीच जो गाते रहे वही नामो दाद पाते रहे रहजनों ने रहजनी की थी रहजनों ने रहजनी की थी रहबरों ने भी क्या कमी की थी सर मैं अभी सुन रहा था हमारे शिंडे गुरुप के शिवसेना के पार्टी लीडर अपनी तकरीर कह रहे थे कहा कि 6 डिसंबर में जब बाबरी मस्जिद को शहीद किया जा रहा था तो उस वक्त कि वजीर आजम नरसिमाराओ पूजा कर रहे थे आप ही ने कहा और कहा कि मुझे डिस्टरब नहीं करना तो ये बड़ा अजीब मौखा है कि बीजेपी की ताइदी पार्टी ये कह रही है कि नरसिमाराओ ने कहा कि मुझे डिस्टरब मत करो मैं पूजा कर रहा हूँ और जिसने रत यात्रा निकाला इन दोनों को मोड़ी सरकार ने इस मुलक का सबसे बड़ा सिविलन अवाड दे दिया तबसे बड़ा सिविलन अवाड दे दिया तो ये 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 बताता है ये बताता है कि इनसाफ जिन्दा है या जलुम को बरकरार रखा जा रहा है तीसरी चीज़ तीसरी बात सर इस एवान में सियासी पार्टिया आएंगी चले जाएंगे आप आए मैं आया हम भी चले जाएंगे मैं जमीन मैं जमीन की गिजा बन जाओंगा ये एवान तो बाखी रहेगा मगर सर ये मैं ताजूब कर रहा हूँ कि लोगसभा मुख्तलिफ आवाजों में कैसे बोल सकता है लोगसभा तो एक ही आवाज बोलना चाहिए और लोगसभा भी भारत के संविधान आईन के बेसिक स्ट्रक्चर का ताबे है और सर ये इसलिए कह रहा हूँ कि 16 डिसम्बर को ये मैं ये ले कर देता हूँ 16 डिसम्बर 1992 को इसी लोगसभान एक रिजूलूशन पास किया था आप अजाज़त दीजिए तो मैं पढ़ता हूँ सर अच्छा ये गुलाम नभी उस वक्क के मिनिस्टर थे आज नहीं है उनका नाम मेलना चाहरा था इस हाँ स्ट्रॉंगली और अनिकुकिली कंदेंस देसिक्रेशन और देमॉलिशन और बाबरी मजडिद आयोधिया बाइ नदे इंस्टिगशन ऑप्रोस के लिए रच्छा अच्छाव प्रश्स और बज्रंग दाल and for the maintenance of rule of law और यह परग्राफ है नहीं पड़ूँगा मैं ताजूब कर रहा हूँ कि जब इस एवान ने एक resolution पास किया तो हुकुमत आएगी जाएगी और हुकुमत यह मोड़ी हुकुमत जशन मना रही है जो 6 डिसंबर को हुआ तो यह एक बात है सर चोती बात यह है के सर नहीं 6 डिसंबर के उपर कोई जशन नहीं है राम मंदर के निर्मान की जो प्रतिष्ठा हुई है उसको संबोधन कर रहा है और वो सर्वोच नियायले के त्वारा तथ्यों के आधार पर दियेगे निरने के कारण से हुआ है सर्वोच नियायले के निरने से त्थ्यों को देथ करके एक सेकिंड आप इसलाम के बहुत जानकार है विद्वाने वैसे भी अपकानून के यदि किसी अन्य धर्म के स्थान पर मस्जिद बनाई जाया है तो शायद उसको मानने नहीं किया जाता अभी A.S.I.E. ने सुप्रीम कोर्ट ने स्विकार किया है कि वहाँ पर राम मंदिर था तो विशे के बदिये है कि वहाँ पर राम मंदिर ठीक बना कि नहीं बना वो विशे हो गया तो कृपैस पर दिया आप कुछ बोले तो बोले प्लीज सर मैं मैं आपको घलत साबित कर दूँ आप और और मैंने रुक तो जाएए रुक तो जाएए बड़ी इज़त के साथ सर मैं आपकी बड़ी इज़त करता हूं बड़ी इज़त करता हूं सर आपको मैं कोट कर रहा हूं सुप्रीम कोट का जज़्मेंट पारग्राफ 1222 रोमन 17 उसमें लिखा गया है और सर आपने कहा था कि वहां पर मंदिर को तोड़ कर बनाया गया सर मैं आपके सामें यह तमाम चीज़ें ले कर दूँगा सुप्रीम कोट के जज़्मेंट के पारग्राफ है जिसमें सुप्रीम कोट ने A.S.I. की रिपोर्ट को नकारा उन्होंने कहा कि मंदिर को तोड़ कर मस्जिद नहीं बनाई कई थी सुप्रीम कोट ने कहा यह सुप्रीम कोट ने कहा और मैं रख दूँगा आप पढ़ लीजिए आप पढ़ लीजिए अचा सर मैं अपनी तकरीर पर आ जाता हूँ मैं अपनी तकरीर पर आ जाता हूँ सर तो मैं अपनी बात कर देता हूँ सर तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि क्या मोडी सरकार एक समुधाय एक मज़ब की सरकार है या पूरे देश के मज़ाहिब को मानने वालों की सरकार है जिसको नहीं मानने उनकी सरकार है हमको बता दीजिए क्या मोडी सरकार क्या मोडी सरकार सिर्फ एक फिकर और नजरिया हिंदुतुआ की सरकार है क्या इस देश का इस गौर्रमेंट आफ इंडिया का कोई मजब है इस वतन अजीज सब के मजब को मानता है सर मेरा मानना है कि इस देश का कोई मजब नहीं है क्या मोड़ क्या ये सरकार 22 जनवरी का पैगाम दे कर ये बताना चाहती है कि एक मजब को दूसरे मजब के मानने वालों पर गल्बा और काम्याबी मिली क्या आइन इसकी अजाज़त देता है क्या ये पैगाम आप जब इस एवान से दे रहे हैं तो 17 करोड मुसल्मानों को आप क्या पैगाम दे रहे हैं ये मैं आप पर छोड़ता हूँ सर, 49 में धोका हुआ, 60 में धोका हुआ, 92 में धोका हुआ, 2019 और 22 में भी इस एवान के जरी हमको धोका दिया जा रहा है और अफसोस के साथ कहना पड़ता है सर, कि मुसल्म अकलियत को हमेशा ये कहा गया कि तुम को भारत के शहरी बरकरार रहने के लिए एक बहुत बड़ी खीमत तुम को चुकानी पड़ेगी, और हम पर इल्जाम लगा दिया गया, सर, क्या मैं बाबर का स्पोक्स परसन हूँ क्या मैं जिना का स्पोक्स परसन हूँ, क्या मैं औरंग्जेब का स्पोक्स परसन हूँ, बताईए सर, आखिर मैं कहां तक आप मुझे जाले कर जाएंगे, दूसरी बात ये है सर, दूसरी बात ये है, कि फिर खिर दो, च्छे डिसंबर के बाद, देश में फसाद हुआ, न थी, अच्छा बलके मैं तो मर्यादा पुर्शोत और राम की इज़त करता हूँ, मगर मैं नाथूराम गोटसे से नफरत करता हूँ, मेरी नसले नफरत करती रहेंगी, क्योंके नाथूराम गोटसे ने उस श्छस को गोली मारी, जिसके जबान से आखिर लख निकले हे राम सर, चो छेटी बात ही है, कि 87 में मलियाना हशिम पूरा हुआ, 83 में निली हुआ, 44 में जमू में नसल कशी हुई, 2022 में हलद हलदिवानी में खतल हुआ, इतने धोके सबसे बड़े किस को दिये गए, असदुद्दीन OVC को दिये गए, मगर फिर भी मुझ से ही कहा जाता है, क 27 कोड मुसलमान अपने आपको अजनबी और एलिनेट मैसुस कर रहे हैं, मैं बहुत बड़ी नाइनसाफी होती है, कोई सर, ये कोई तारीकी नाइनसाफी को इनसाफ नहीं किया जा रहा है, बलकि अंग्रेजी में, इस्पीकर सर, केवल एक प्रस्न का जवाब हो, वैसी साह आप दे दें कि बावर को वो आक्रमन कारी मानते हैं या नहीं मानते हैं? पूछ रहे हैं, तुम गान्दी की बात पूछते, तुम बोस की बात पूछते, तुम जलियाओन और अबाग की बात पूछते, तुम काला पानी में जो मसल्मान शहीद होगे, उनकी बात पूछते हैं, मगर बावर की बात पूछी जाती है, तो सर, मैं आपको बता रहा थ खामा खान डिस्टॉब किये सर मुझे मेरा वक ले लिए निशी कान दूबे सर मैं आप से कह रहा था मोडी हुकूमत ये पैगाम दे रही है भारत के मुसल्मानों को कि जान बचाना है या इनसाफ चाहते हो मैं कह रहा हूँ मैं भीक नहीं मांगूंगा मैं इस नंगी तासिब को खुबूल नहीं करूंगा मैं दूसरे दर्जे के शहरी के मौकफ को खुबूल नहीं करूंगा मैं अपनी सनाक को नहीं मिटने दूंगा अब मैं जूटी और दिल फरेब वातों पर हर्गिस भरोसा नहीं करूंगा मैं वो काम नहीं करूँगा जो बी जे पी और नाम नहाच से कुलर पाटियां चाहती है मैं वो काम करूँगा जो आपको पसंद नहीं है सम्विधान के दाइरे में रहे कर सर कंकलूजन में मैं आपके बताना चाहता हूं कि आज इस देश को किस की जरुवत है इस देश को ऐयोदिया में तारीख शायद नहीं पढ़ते होंगे मौलाना अमीर अली कौन थे पुजारी बाबा राम चरंदास कौन थे यायोदिया के पुजारी थे दोनों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ जंग लड़ी थी और दोनों ने अंग्रेजों ने इनको गिरफतार किया और एक पेड़ पर मौलाना अमीर अली को और पुजारी राम चरंदास को फासी दे दी गई देश को इनकी जरुवत है देश को शंबू परसाद अचन कां ये राजा देवी बख सिंग के फोज में थे अंग्रेजों से मकाबला किया मुसल्मान की लाश को जला दिया गया और शंबू परसाद को दफना दिया गया इस देश को ये जरुवत है देश को बाबा मोडी की जरुवत नहीं है आज भारत को अयोदिया के मौना अमीर अली और राम चरंदास अचन कांच संबू खान की जरुवत है सर मैं अभी सुन रहा था ये नाम नहाज सेकुलर पाकियों के बयानाद को क्या होता है सर आप रजामंदी की अलामत है तो सर मैं खतम करने से पहले ये बताना चाह रहा हूँ कि जब वजीर आज़म जवाब देंगे तो क्या वो भारत के 140 को जनता के लिए जवाब देंगे या फिर सुफ हिंदुत्वा की फिकर रखने वालों का मैं खतम कर जवाब देंगे मैं ये देश दुनिया मुसल्मान देख रहा है सर मैं आपको ये भी बताना चाह रहा हूँ आखिर मैं कंक्लूट कर रहा हूँ सर एक मिनट चाहिए एक मिनट चाहिए सर सर मेरा मानना ये है मेरा मानना ये है कि आज मैं बहस्यत एक भारत के गयूर मुसल्मान के लेट मी स्टैंड अज़ टॉल इंडियन मुसलिमन से अज़ लाइट ऑफ इंडियन डिमाकरसी तोड़े इस जिमस्ट तोड़े सर सर इन कंक्लूजन मेरी फिकर में मेरा इमान मुझे कहता है कि जिस जगा पर मस्जिद थी है और रहेगी बाबरी मस्जिद है और रहेगी बाबरी मस्जिद जिन्दाबाद जिन्दाबाद भारत जिन्दाबाद जहिए